हेलो दोस्तों, अंडर 19 एशिया कप में भारत को मिली पहली हार, पाकिस्तान ने आठ विकेट से हराया। पाकिस्तान ने अंडर 19 एशिया कप 2023 के पाँचवें मैच में भारत को आठ विकेट से शिकस्त दी है। दुबई के आईसीसी एकेडमी ग्राउंड पर खेले गए मुकाबले में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए आदर्श सिंह, उदय और सचिन के अर्धशतकीय पारी के बदौलत 50 ओवर में 9 विकेट खोकर दो सौ उनसठ रन बनाए हैं। इसके जवाब में पाकिस्तान ने आज़ान आबेश की शतकीय पारी के बदौलत 18 गेंद शेष रहते ये मुकाबला अपने नाम किया। 260 रनों की लक्ष्य का पीछा करते हुए पाकिस्तान की टीम ने पाँचवें ओवर में सलामी बल्लेबाज शामिल हुसैन का विकेट गंवाया। वह 15 गेंद में 8 रन ही बना सके। इसके बाद शाहजेब खान और अजान आवेश ने पारी को संभाला और दूसरे विकेट के लिए 110 रन जोड़े। शाहजेब 88 गेंद में तिरसठ रन बनाकर आउट हुए। आजान ने कप्तान साद बेग के साथ मिलकर तीसरे विकेट के लिए 125 रन की साझेदारी की और टीम को जीत दिलाई। आजान आबेश ने 130 गेंद में नाबाद 105 रन बनाए। साद ने इक्यावन गेंद में अड़सठ रन बनाए। भारत की ओर से अभिषेक ने दो विकेट चटकाए। इससे पहले भारत की पारी का आगाज करने उतरे आदर्श सिंह और अर्शिन कुलकर्णी ने टीम को सधी हुई शुरुआत दी है। दोनों ने मिलकर पहले विकेट के लिए उनचालीस रन जोड़े। भारत को पहला झटका अर्शिन कुलकर्णी के रूप में लगा, जिन्हें 24 के निजी स्कोर पर अमीन हसन ने पवेलियन का रास्ता दिखाया। पहले 10 ओवर में भारत ने एक विकेट के नुकसान पर 42 रन बोर्ड पर लगाए। टीम इंडिया को दूसरा झटका रुद्र पटेल के रूप में लगा, जिसने सस्ते में पवेलियन लौटे। कप्तान सहारन और आदर्श के बीच तीसरे विकेट के लिए तिरानवे रनों की साझेदारी हुई। शानदार बल्लेबाजी कर रहे आदर्श सिंह बासठ के निजी स्कोर पर आउट हुए। टीम इंडिया को एक सौ उनचालीस रन पर तीसरा झटका लगा। वहीं उनके बाद बल्लेबाजी करने आए मुशाहिर दो और अबनीश 11 के निजी स्कोर पर पवेलियन लौटे। कप्तान उदय सहारन अंठानवे गेंद में 60 रन बनाकर आउट हुए। अभिषेक ने चार और राज ने सात रन बनाए। सचिन घास बयालीस गेंद में अठावन रन बनाकर पवेलियन लौटे। पाकिस्तान की ओर से मोहम्मद जिशान ने चार, उबैद शाह और आमिर हसन ने दो दो विकेट लिए।